क्या आपको पता है आईफोन में आई का मतलब क्या होता है और इस आदमी ने कैसे जुआ खेल के अपनी कमपनी को बरबाद होने से बचाया और क्या आखिर कोई पान बेचकर करोड़ पती बन सकता है तो दोस्तों आईए जानते हैं ऐसे ही कुछ अमेजिन फैक्ट्स के बारे प्लेक के मरीजों को लाकर छोड़ दिया जाता था और जब ये मरीज बहुत ज्यादा बढ़ गए तब 1,60,000 लोगों को इस आईलेंट पर जिन्दा जला दिया गया था कजाकिस्तान में एक जगह है कलाची और इस गाव के लोग अक्सर सोते हुए नजर आते हैं ऐसा कहा जाता है कि इस गाव में यूरेनियम की काफी जहरीली गैस निकलने के कारण यहां के लोग कही भी और कभी भी सो जाते हैं इसलिए इस गाव को स्लीपी हॉलो भी कहते हैं Fact No. 3. इंडोनेशिया में एक ऐसा ज्वाला मुखी है, जिसका लावा नीले रंग का बहता है। ज्वाला मुखी का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में पहार की चोटी से बहते लाल लावा की छवी बनने लगती है। लेकिन ये नीले रंग का लावा देने वाला ज्वाला मुख इस क्रेटर में सल्फ्यूरिक एसिट की मातरा बहुत ज्यादा है, इसलिए इसका लावा नीले रंग का है। FACT NUMBER 4 शायद आप ये बात नहीं जानते होंगे, कि रोबोट शब्त का हिंदी में मतलब जबरदस्ती काम करने वाला मजदूर होता है। ये सुनकर आप हैरान हो जाओगे कि नरेंद्र मोधी पर हर रोज 1.17 करोड रुपे खर्च होते हैं हमारे देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी एक लोते ऐसे आदमी है जिनको SPG सुरक्षा मिलती है सरकार उनकी सिक्योरिटी पर हर दिन 1.17 करोड रुपे खर्च करती है SPG सिक्योरिटी बहुत महेंगी सिक्योरिटी है खादिम इंडिया आज एक ऐसा नाम है जिसे किसी पहचान की जरूरत नहीं खादिम देश की सबसे बड़ी शू कंपनी बाटा को तक्कर दे रही है लेकिन इस काम्याभी के पीछे काफी संघश रहा छोटे से बिजनेस को सत्य प्रसाद रॉय बर्मिन ने अपनी कड़ी मेहनत से करोडों के कारोबार में बदल दिया आपको बता दे कि अभी खादिम इंडिया की मार्केट वैल्यू लगभग 2,065 करोड रुपे की है कैसे इस आदमी ने जुआ खेल के अपनी कंपनी को बचाया 1974 में फेडिक्स कंपनी बर्बाद होने वाली थी तब कंपनी के मालिक ने बचे 5000 डॉलर्स लेकर वेगास में जुआ खेला और जुआ खेल कर 5000 डॉलर के 32,000 डॉलर किये और कंपनी को बर्बाद होने से बचाया आज फेडिक्स कंपनी में 4 लाग से ज्यादा लोग नौकरी करते हैं और आज कंपनी की मार्किट वेल्यू 50 अरब डॉलर है आपने देखा होगा कि आइपोन ही नहीं बल्कि आपल के सभी प्रोड़क्ट्स जैसे आई मैक, आईपोड, आईटून्स, आईपैड में भी आई लगा होता है तो इस आई का क्या मतलब होता है तो बात यह है साल 1998 में हुए एपल के एक इवेंट में स्टीव जॉब्स ने आई और मैक के बीच लिंक के बारे में बताते हुए आई मैक की शुरुआत की थी स्टीव जॉब्स ने बताया था कि आई मैक में आई इंटरनेट के लिए इस्तिमाल किया गया है इंटरनेट के अलावा एपल के प्रोड़क्ट्स में आई का अर्थ व्यक्ति विशेश, सीख देना, सूचना और प्रेरणा से भी होता है जी हाँ, बिल्कुल, पान बेचकर करोड़पती तो क्या अरबपती भी बना जा सकता है आज मैं एक ऐसे पान वाले के बारे में बता रहा हूँ, जिसका वार्षिक टर्न ओवर एक अरब रुपया यानि सौ करोड़ रुपया है यदि आप दिल्ली जाओ तब दिल्ली के ग्रेटर कैलाश में यश्ट एकवानी की दुकान प्रिंस पान कॉनर में जरूर जाना है समय तक एक ही कमपनी में काम करने का रिकॉर्ड बनाया, ब्राजील में रहने वाले वाल्टर ओथमन की उम्र 100 साल है, इन्होंने 84 साल तक एक ही कमपनी में नौकरी की, इसके लिए उनका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया गया है, ओथमन ने कुछ अमेजिंग फैक्ट, आज के इस वीडियो में फिल्हाल इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब तो